विजये सर्वमङ्गले।
दोस्तों, भारत आस्था और विश्वास का देश है और हमारे भारत में मंदिरों का विशेष महत्व है। यही कारण है कि भारत के गलियों में भी आपको छोटे बड़े मंदिर दिख जाएंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको अपने देश के कुछ अनोखे मंदिरों के बारे में बताएंगे जो अपने विशेष मान्यताओं के कारण और मंदिरों से थोड़े अलग हैं। करनी माता का मंदिर। दोस्तों, करनी माता का मंदिर यहाँ मौजूद चूहों के कारण विशेष स्थान रखता है। इस मंदिर में करीब बीस हजार से भी ज्यादा चूहे रहते हैं। यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं की तादाद लाखों में होती है। भारत के साथ साथ विदेशों से भी यहाँ लोग आते हैं। आपको शायद पता ना हो, करनी माता को दुर्गा माता का ही अवतार माना जाता है। वैसे आम भाषा में इस मंदिर को चूहों वाला मंदिर भी कहा जाता है। यहाँ आने वाले भक्तगण चूहों को खाना खिलाते हैं। यहाँ चलते वक्त आपको काफी एहतियात बरतनी पड़ती है, क्योंकि अगर चलते समय चूहा पैर के नीचे आ गया तो इसे अपशगुन माना जाता है और अगर चूहा आपके पाँव के ऊपर से निकल गया तो समझो आपके ऊपर देवी की कृपा होगी। सोमनाथ मंदिर। हिंदू मंदिर में ये मंदिर एक विशेष स्थान रखता है। ये भारत की एक ऐसी मंदिर है जिसपे कई बार हमला किया गया। बताया जाता है कि यहाँ 24 लिंगों की स्थापना की गई। इसका निर्माण चंद्रदेव के द्वारा किया गया। ये स्थान हमेशा से ही रहस्यमयी रहा है। दोस्तों, ये वही मंदिर है जिसपे अब तक 17 बार हमला किया गया और इसे तोड़ा गया, मगर इसका बार बार निर्माण भी किया गया। आपको बता दें कि ये वही जगह है जहाँ पे भगवान कृष्ण ने अपना शरीर त्यागा था। यहाँ कृष्ण मंदिर भी मौजूद है। ज्वाला देवी मंदिर। दोस्तों, ये मंदिर हिमाचल के कांगड़ा घाटी से 30 किलोमीटर दूर स्थित है। ये भारत के सबसे प्राचीन मंदिरों में से एक माना जाता है। इस मंदिर का जिक्र महाभारत में भी मिलता है। इस मंदिर की सबसे खास बात यह है कि इस मंदिर में जलने वाली ज्योति हजारों सालों से जल रही है और इसमें किसी भी तरह के ईंधन का इस्तेमाल नहीं किया जाता। इसे माँ की कृपा कहें या फिर चमत्कार, यहाँ आने वाले भक्त इसे माँ का चमत्कार कहते हैं। ऐसे नौ ज्वालाएं मंदिर के भीतर चौबीसों घंटे जलती रहती हैं। वैज्ञानिकों ने इस पे कई बार research भी किया है कि क्या इस मंदिर के आसपास कोई गैस या फिर पेट्रोल है जिसके वजह से ये ज्योति लगातार जलती रहती है, लेकिन आज तक इन सभी research का कोई परिणाम नहीं निकला। खजुराहो मंदिर। ये मंदिर मध्य प्रदेश के छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। इस मंदिर की गिनती यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी होती है। मंदिर का निर्माण आठ सौ पिचासी से लेके एक हजार पचास एडी के बीच हुई है। भक्त इस मंदिर में बिना दिक्कत के पहुंच सके। सरकार ने यहाँ एयरपोर्ट भी बनाया है जिसका नाम मंदिर के नाम पे खजुराहो एयरपोर्ट रखा गया है। यह मंदिर अपने चित्रकारी के कारण लोगों का ध्यान अपने तरफ आकर्षित कर लेता है। यहाँ बने मूर्ति अलग तरह के कहानी बयान करते हैं, जिसे लेके अक्सर सवाल भी उत्पन्न होता है कि क्या ये मूर्तियाँ किसी खास मकसद के लिए बनाई गई हैं या फिर इसके पीछे की कहानी कुछ और ही है। ये मूर्तियाँ इतनी खूबसूरत हैं कि इन्हें देखने वाले लोग इन्हें देख के खो जाते हैं।
लकमा देवी टेम्पल। ये टेम्पल कर्नाटक के गुलबर्ग में स्थित है। यहाँ हर साल फुटवेयर फेस्टिवल होता है। इसे वहाँ के लोग चप्पल जतरा भी कहते हैं। फुटवेयर फेस्टिवल के दौरान यहाँ दूर दराज से लोग चप्पल चढ़ाने आते हैं। ये फेस्टिवल अजीबोगरीब रिवाजों के कारण बहुत प्रसिद्ध है। हर साल ये त्यौहार दिवाली के छठे दिन आयोजित होता है। यहाँ लोग आके मन्नत मांगते हैं और उसके पूरा होने के लिए मंदिर में मौजूद 600 साल पुराने नीम के पेड़ पे चप्पल बांधते हैं। यही कारण है कि इस मंदिर को चप्पलों वाला मंदिर भी कहा जाता है। चन्नापटना डॉग टेम्पल। ये मंदिर कर्नाटक के चन्नापटना के एक गांव में स्थित है। इस मंदिर में कुत्ते की पूजा होती है। वैसे दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि कुत्ता दुनिया के सबसे वफादार जानवरों में से एक है, लेकिन यहाँ इन कुत्तों की पूजा की एक अलग ही कहानी है। कहा जाता है कि बहुत साल पहले दो कुत्ते गांव की रखवाली किया करते थे, लेकिन अचानक ही ये दोनों कुत्ते गायब हो गए। गांव वालों ने उन्हें बहुत ढूंढा, पर वो कुत्ते कभी नहीं मिले। फिर गांव के एक व्यक्ति के सपने में देवी माँ आती हैं और देवी माँ ने उस व्यक्ति से कहा कि उनके मंदिर के पास ही इन दोनों कुत्तों की मंदिर बनाई जाए ताकि वो पूरे गांव वालों की रक्षा कर सके। तब से लेके अब तक गांव के लोग इन दोनों कुत्तों की पूजा करते हैं। Kamakhya Mandir. दोस्तों, Kamakhya Mandir भारत के सबसे प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है, मगर यहाँ की रहस्यमय बातें सबसे ज्यादा चौंकाने वाली है। दरअसल kamakhya mandir में देवी की योनि की पूजा की जाती है। हैरानी की बात तो यह है कि इस मंदिर में किसी और देवी देवताओं की मूर्ति नहीं है। इस मूर्ति के योनि में लगातार पानी रिसता रहता है। वहीं हर महीने इस मूर्ति से लाल रंग का तरल पदार्थ भी निकलता है, जिसके कारण मंदिर के बाहर बहने वाले नदी का पानी लाल रंग का हो जाता है। ऐसा माना जाता है कि जब माँ सती के टुकड़े हुए थे तो उनकी योनि यहीं गिरी थी, जिसके कारण यहाँ योनि की पूजा की जाती है। इतना ही नहीं बल्कि ये मंदिर तंत्र साधना के लिए भी जाना जाता है। कहा जाता है कि तांत्रिक यहाँ बड़ी संख्या में आते हैं। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।